बागते हुए समय को और बहते हुए पानी को अपने बस में कर लेने की चाहत एक ब्रहम है। वक्त अपने हिसाप से चलता है और बहते हुए पानी को हम पकड़ नहीं सकते। ये वक्त ही है जो हमारे दिल में बीते हुए पल को छोड़ कर चला जाता है। और ऐसे ही बीते हुए पल समंदर की लहरों की तरह बहते रहते हैं। आप सोच रहे हैं कि शायद ये कहानी मेरे बारे में है, लेकिन सच तो ये है कि ये कहानी मेरे बारे में नहीं है, मेरे पिता जी के बारे में है। यहाँ साथ समंदर पार अमेरिका में एक देश जो पुरी दुनिया पर राज कर रहा है, वहाँ बिजनिस शुरू करके बिजनिस वर्ल्ड में राज कर रहा है। बात कुछ समय पहले की है जब मैं बहुत अजीब हुआ करता था। मेरे फ्रेंड्स, इमोशन्स, अटाच्मेंट्स सब कुछ मेरे बिजनिस से ही था। ऐसी ही परवरिश की थी मेरे पिदा जी ने। और एक दिन अचानक साथ समंदर पार इस देश में लाकर मुझे छोड़ दिया था। और तब शुरू हुई थी मेरी कहाने। हाँ, कैटरिन। आपके डाड मीटिंग के भीच में अचानक बेहोश हो गए। सर्श वरह से खुए है? सर्शुझा है, सर्शुझा है, सर्शुझा हुए है? मैं उन्हें लाइंगॉन अमेरिकन सेंटर ले जा रहे हैं, सर्शुझा है? उनके साथ वक्त बिताने के लिए मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं था गुद मारिंग मिस्टर गूपी कृष्णा तो आप कैसा फील कर रहे हैं? हमने आपकी रिपोर्ट्स देखी है और हमें पता चला है कि आपको माईलो अकलुकेनिया नाम की बीमारी है मैं आपसे ये नहीं कहूँगी कि ये बिमारी ठीक नहीं हो सकती फर मैं आपकी सिचुवेशन समच सकती हूँ पर मिस्टर गूपी कृष्णा आपको हिम्मत राखनी होगी मरने वाला हूँ मैं? मेरे बचने की अब कोई उमीद नहीं है मरने वाला हूँ ये बात मुझे अब हर पल मार रही थी इतने दिनों तक मैंने अपनी मेहनत से जो पैसे, नाम, स्टेटस कमाए सब कुछ बेकार है अब जीने के लिए मुझे जो चाहिए क्या है वो? में अच्छा सा म्यूजिक प्ले करती हूँ अच्छा साथ प्रूप कर दया जह जह एगा जो जह एगा है एक आओना, या कर रहो दर गोपी चलो खेलते हैं अभी नहीं खेल सकता, थोड़ी देर बाद राधिकार पत्र, सीयो, मिस्टर नील यह क्या चल रहा है डाड? अच्छा, शुक्रिया दोस्तो, बहुत बहुत शुक्रिया क्या यह सब कुछ? क्योंकि मैं चुटियों पर जा रहा हूँ ठीके जाये पर यह सब कुछ क्यों? क्योंकि किसी को तो यह सब देखना पड़ेगा ना? उसके लिए तुम्हें हो नड़ा? हाँ, बिल्कुल हो पर मैं तुम्हें इससे भी कोई बड़ा टास देना चाहता हूँ इससे बड़ा टास कोर क्या हो सकता है? इस हॉलिडे में तुम मुझे ज्वाइन करने वाले हैं बाट, कम आन बाट, कम आन बिल्समेन, बिल्स दियाँ पॉफेक्ट लंचेस इन दवर्ड अगर तुमने कोई सर्विज दी है, या ली है तो तुम्हें पैसे देने पड़ेंगे है की नहीं? अब तुम्हें नहीं केस को देखते हैं तुम्हें इतना पढ़ाया लिखाया बड़ा किया और तुम्हें इन सब के लिए तयार किया ये सब भी तो आखिर सर्विसेज है लेकिन मुझे क्या मिला इन सब के लिए साउंड्स वेरी सेलफिश बट मैंने क्या डिसाइड किया है कि अपनी लाइफ के मुझे तीस दिन चाहिए जो कुछ मैंने तुम्हारे लिखिया उसके इवज में सिर्फ तीस दिन दे दो बस तुम्हें अच्छा लगे बुरा लगे मेरे साथ चलना होगा मेरी जर्नी में साथ देना होगा तुम्हें बस आल बेहपी डिल चीर्स के में फाइब जिर्स मैं ये डैट को क्या होगया सडनली हुआ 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 आरती ले लो कि अग्या हुआ पंडित जी ऐसे क्यों देख रहे हैं आप मुझे सड़नली इतनी भक्ति मुझे कहां से आगे यही सोच रहे हैं आप यह भक्ति है या क्या है मुझे पता नहीं है गौतमी की भगवान के प्रति कितनी भक्ति थी यह तो आप जानते ही अच्छी तरह से जरूर उसकी आत्मा कहीं आसपास ही होगी आयम शूर कि जिन्दा थी तो उसके प्रति अपने प्यार का कभी इजार नहीं कर पाया मैं इस तरह मुझे मंदिर में देखकर शायद उसकी आत्मा को थोड़ी शांती मिल जाए एक छोटा सा विश्वास है आता हूं पंडेजे मुझे कुछ समझ में यह आ रहा है आग्या दीजे आतानि यह क्या करना चाहते हैं कि एक दम बेकार हो गई है मेरी जिंदगी जवान बेटा कोई काम नहीं करता एक पैसा नहीं कमाता है बाहर का कच्रा भी मुझे साफ करना पड़ता है जिन्दगी कच्रे जैसी होगी है क्या है मेरा घर साफ नहीं देख सकते आप लोग जो बीच में आके खड़े हो गए अ गणपती का चंदा मांगने आए हो देखो भाई फूरे गाव के लोग मुझे चंदा देंगे न तो भी मेरी जिंदगी नहीं बदलने वाली और तुम लोग मुझसे चंदा मांगने आ गये चलो चलो निकलो यहां से शर्म नहीं आती इतना समय और पैसा नहीं है मेरे पास चलो जाओ यहां से यह चंदा मांगना भी घंदा हो गया है ऐसे कपड़े पहन कर जाए तो कोई भी चंदा दे देगा और तू देख जरा इनको कुछ सीख सीख इनसे कुछ अरे कुछ काम नहीं कह सकता तो कम से कम चंदा मांगना तो सीख ले क्या जिगे है यह यहां कि मैं क्यों भॉस गया होटेल पहुंचकर बात करता हूँ मैं यहां कर पचता रहा था सोचा पापा को समझा कर यहां से निकल जाओंगा बहुत देर उनका इंतसार किया पर वो तो आई नहीं फोन भी नॉट रीचिबल था वेट करने की ताकत नहीं थी तो मैंने यहां से निकल जाने का फैसला किया और जल्दबाजी में उन्हीं का ब रिवर में सियुसाइड करना चाहते हो हां हां क्या सोच रहे हो फिर है एक मिल्ट रुको हां रुकती हूं मैं यहां खड़ा कुछ सोच रहा था तुमने आकर धक्का क्यों दिया क्या सोच रहे थे परस्टनल है तो मत बताईए पर कहते हैं कि दूसरों से दिल की बाद शेय मुझसे दिल हलका हो जाएगा अंकल जल्दी देर मत कीजिए मेरा एक जवान बेटा है और वो साली जाइदा धड़ापकर घर से निकाल दिया क्या तुम मुझे बोलने दोगी देखो मुझे तुमसे प्रॉमिस चाहिए जब तक मैं अपनी बात पूरी न कर लूँ तब तक तुम बीच में बिलकुल नहीं बोलोगी थोड़ा मुश्किल है परो के ट्राइ करूंगी मैंने अपने बेटे को बेटे की तरह नहीं पाला है एक बिजनसमेन की तरह पाला है और वो आज तक सिर्फ प्रॉफित लॉज गिनते हुए ही बड़ा हुआ है प्यार अपना पंस नह लगाओ इन सब जैसी चीजों की उसके जिन्दगी में कोई जगह नहीं है और शायद मुम्किन भी नहीं है मेरी तरह वो रहे मैं ये चाहता था पर मेरी तरह अकेला हो जा जो जिन्दगी आज मैं उसे इस दुनिया में जीते हुए देख रहा हूं मैं उसे अपना पचीज साल पुराना परिवार देना चाहता था अब मैं उसे अपने उस पुराने परिवार तक कैसे लेकर के जाओं यही सोच रहा हूं हम कॉम्क्राइट एश्यू है कोई बात न थी मिपक्राओं यह यहां यह संपास यह अच्छा सा रिस्टरौ रिषान है यहां पर आसा खुछ नहीं है हम्पर कहीं कार्च इसते चेलाल होता है ते मुझे कुछ तुम बहुत शर्माते हो भाई जूते निकाल दो सॉरी मा जरा खाना लगा दो तो घर में किसी को बुलाने से पहले मा को बताना तो चाहिए आजाओ बेटा बैठो बैठो बैक को नीचे रख दो देखो जो बनाया है वही खिला सकती हूँ खाओ शर्माना मत कहां तक पढ़े हो तुम लंदन स्कूल ऑफ एकनोमिक से स्कूल मेरे बेटे ने भी स्कूल में पढ़ाई चोड़ दी कोई नौकरी वगरा करते हो या नहीं या ऐसे ही गाव में घूमते फिरते रहते हो अच्छली डारी बिजनिस स्कूल सो अरे बापरे इंग्लिश इस आरे बेटा ठीक से खाओ देखो मेरा बेटा कैसे खा रहा है का थाली उठाती हूं यह टिशूर पेपर नहीं है क्या शाहिए इस बैक में होगा अब यह क्या है कि अब कि अ कि अ यह तुम्हारे पास कैसे अम दरसल यह मेरे पापा के बैक में था बेटा तुम्हारे पापा का नाम क्या है गोपी कृष्णा अरी तो तुम गोपी कृष्णा के बेटे हो हां गोपी का मेरे पापा का नाम सुनते ही उस औरत के चेहरे की खुशी देखने लायक थी बचपन की सारी यादे उसने मेरे साथ शेयर की मेरे कोई दोस्त नहीं है इसलिए मेरे पापा के बचपन के दोस्त को यू ढूनते हुए यहां तक आना मेरे लिए बहुत शौकिंग था मेरे पिता जी जो भी काम करते थे उसके पीछे जरूर कोई न कोई वजह ह McDi थी वो इतनी दूर यहां तक आये इसकी पीछे भी कोई वजह सरूर होगी वाव कितना अच्छा है ना चॉकलेट थाएंगे ना नो थैंक्स ओ शुगर है क्या तो फिर ओ हो अच्छा समझ गई missing your son आजाएगा अंकल आप उसे इतना मिस्स कर रहे है तो वह मिल जाएगा सच में एक लौता बेटा है ना अचानक मैं भी एकलौती हूँ मेरी मम्मी पापा को भी इसी तरह तकलीप हो रही होगी ना रो मत बेटी सब ठीक हो जाएगा एक बार उन्हें फोन कॉल करके बात कर लोगी तो दिल हलका हो जाएगा अच्छा इतना इजी है क्या तो फिर आप क्यों इतना दुखी हो रहे थे हां हम सो पाटी करेंगे क्या हम बोलिए जी आप ची आप ची नियस है अंकर तुम तो मुझे यहां पर लेकर आगई पर पता नहीं वह इस वक्त कहां पर होगा उसे इस तरह से छोड़कर आगया हूं पता नहीं मेरे बारे में क्या सोचता होगा कहां होगा क्या कर रहा होगा देख ते हैं यज तुम क्या कह रही थी तो हूं वह सो गई भशारे कर दो दो हूं परी जूरे के दो हूं हुआ है है कि अग्या पर आप है कि नहीं दो हुआ अग्या है हुआ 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 मोबाल में सिगनल ही नहीं है कैसे कॉन्टाप्ट करो एक्सक्यूज मी क्या मैं फोन कर सकता हुआ नहीं देखे का प्रीपेड है सो रुपया दो आप फोन करो देखें बात समझने की कोशिश कीजिए कुछ अर्जेंट है तो ठीक है नोट दीजिए कर लीजिए मैं और मेरे पापा युएस में रहते हैं कुछ दिन पहले यहां आए और अब यहां पर ना तो फोन में सिगनल है और ना ही एटियम में कैश है मेरे पास पैसे भी नहीं है अगर आपको ऐसा लगता है तो आप मेरी वॉच ले लीजिए या फिर मेरा मोबाइल फोन रख लीजिए घड़ी मोबाइल से कौनों मतलब नहीं है वहीसा दो आप फोन करो देखें आपको बात में जितना चाहिए मैं आपको दे दूंगा प्लीज मुझे एक कॉल करने दी क्या हुआ गो थैंक्स है अंदर तो कोई फोन ही नहीं है तुम रहे पास है हाँ है निकालो कि सिगनल है क्या नहीं है अब अंदर जाओ कि सिगनल आया का हां हां आ गया तो आप बात कर लो बात हुई आपकी नहीं बात नहीं हुई इंगीज टा रहा है ओ दुबारा ट्रॉई कीजिए हां मैं बात में कर लूँगा आप सेरा अपना फोन देंगे अशा एक मिनिट हलो मैडम हेलो रम्या मैं अंजुली कहां है तो यह पताओ कॉलेज के रियोपनिंग कब है दो वीक के अंदर ही रियोपनिंग है ठीक है मैं आ जाओंगी मेरे घर से फोन आई तो मैनेज कर लेना ओके हां थांक्स एट सोगे मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं कहां जाओं और तब मुझे लगा कि जिसने मेरी मदद किया है क्यों ना मैं उसे ही फॉलो करो क्या है फॉलो कर रहे हो नहीं मैं तो पास के विलेज में जा रहा था ऐसा है ठीक है जाओ जाना था ना तुम्हें जाओ क्या यार वो जो तुम कर रहे हो ना उसे फॉलो कहते हैं क्या बात है देखिया आप मेरी प्रॉब्लम समझ नहीं पाएंगी मेरा कार्ट भी काम नहीं कर रहा है जलिक्टारा मैं और मेरे पापा यूसे निखले हैं यूए सिर्फ मैं उनने समझ निपाया और अकले ही होटेल से निकल आया और अब ने कहाan जाओं किसे मिलों कुछ समझ में नहीं हो रहा है कोपी कृष्ण वेइट जस्ट मिनट आल शोओ यू हिस वेख तो तुम ही वो लड़के हो मतलब कि तुम उन्हें जानती हो क्या क्यों नहीं चलो चलो बेचार ये बुज़र्ग इंसान है तो सोचा कंपनी दे दूँ पर वो हर बार आपकी ही बात कर रहे थे मैं तो एकदम बोर हो गई इसलिए मैं उनको छोड़कर चली आई लास्ट टाइम इसी जगा मिली थी मैं उनसे मुझे जीतने की बड़ी चाहत थी हारना पसंद नहीं था और मैं बस जीतता चला गया लेकिन मैं जिन्दगी में पहली बार आ रहा हूँ मैंने जिन्दगी में जो खोया है मैं उसको वापस पाना चाहता था अब मेरी जिन्दगी का मकसद वही था इसलिए मैं चाहता था कि जिन्दगी के आकरी सफर में कार्तिक मेरा हमसफर बने मैं जहां हारा था, वहीं उसे खड़ा करके उसको जीतते देखना चाहता था चलते हुए कभी पीछे पलट कर नहीं देखा कि कहीं गिरने जाओं इसलिए जीतने के लिए आगे बढ़ता चला गया गया तुम्हें अपनी तरह देखना चाहता था इसलिए मेरे स्वार्थ ने मुझे ऐसा बना दिया तुम मेरे हाथ से निकल जाओगे इसलिए नहीं तुम्हारी जिन्दगी बनाना चाहता था और इस सिल्सिले में मेरे हाथ से बहुत कुछ फिसल गया जिन्देगी में पलट कर देखने का मौका हर किसी को नहीं मिलता है लेकिन मुझे मिला मुझे अपनी गलती को सुधारने के लिए मौका मिला और उस गलती को सुधारने के लिए मैंने तुम्हें अपना हमसफर चुना है शादी के बाद मैंने तुम्हें कभी प्यार नहीं दिया, लेकिन इस आखरी वक्त में मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, इस बात का तुम्हें एहसास दिलाना चाहता हूँ गौतमी की भगवान के प्रती कितनी भक्ती थी, ये तो आप जानते ही अच्छी तरह से, जरूर उसकी आत्मा कहीं आसपासी होगी, I am sure जिन्दा थी तो उसके प्रती अपने प्यार का कभी इजार नहीं कर पाया मैं, सुबह उठने के बाद हम एक दूसरे को देख के मुस्कुराते थे, लेकिन उस मुस्कुराहट के पीछे सच्चाई नहीं थी, सच्चाई तो हमारे भजपन में थी, और आज मैं वही खुशी देखना चाहता हूँ, तुम्हारे चेहरे पे, कलीम पाशा, मेरा दोस्त, आज मैं जो कुछ भी हूँ, मेरा जी के ग्रूप सब उसकी वज़ा से ही है, उसकी सहायता से ही मैं यूए से पहुचा, पर वहाँ जाने के बाद मैं उससे कभी नहीं मिला, उसके लिए मुझे मु इह भी ना, का रे गोफी, कैसा है, चालू हो गए, दिखा क्या है, निकाल, का कर रहा है, हमी सब छोड़ दिया है, उसको दे, जानता है क्यों छोड़े हैं, गोफी, मोटा हो रहूना, कंट्रोल तो करना पड़ेगा ना, अरे, पहले उस टुकु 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 ताक रहा उसको पिला, फिर हमको देना, नहीं तो पेट में दर्ध होगा, अच्छा, रूप, हम सोड़ा मिलाते हैं, तो उसका नजर कट जाएगा, अब सूट करेगा, एक के पैकेट लाया है क्या, चियर से गोफी, क्या आजीब आदमी है, ये गोफी कौन है, इसका उससे क्या लेन देना है, शाम होते ही पागल हो जाता है, नॉर्मल आदमी नहीं है, बहुत ही खतरनाक आदमी है, अभी शुरू हो जाएगा, समझ रहो ना, देख रहा है ना, क्यों रे, तुमको इतने दिन के बाद हमारा याद आया है, इतने दिनों का अपना दोस्ता ना, तुम वही से चले गए थे, बचपन में जब संकरवा तुमको कलुए बोला था, तो हम उसका कपार फोड़ दिये थे, तुमरी वज़े से पढ़ाई छुट गई, आई पीस की नौकरी छुट गई, तुम फॉरन चले गए, इस जंगल राज में हमरा जिनकी खराब हो गया, आईसा नौक इस गोपी जो तुमको दिख राहा है नौकू हमरा दोस्त है, उसको जो बोलेंगे हम बोलेंगे उसको मारेंगे काटेंगे चाहे गाली देंगे उसको करेंगे तुम्हारा कोई हख नहीं है, चल बातर म से से नौकार्न आई, ऑभी जो भी कज़चा होगा वो मैं दे मुझे लड़िकियों से मिलना उनसे बाते करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था अब मुझे जरा भी टेंशन नहीं हो रही थी मैं उसकी बातों को इंजॉय करने लगा था एक नई जर्नी शुरू हो गई थी लेट सी क्या होता है अर्फ्डर्ण हें क्याओ भाई आठीक सर्देटीन अक्सिदेट्ट्राइप अ शिट हुआ पर गड़ेख किया रहा हुआ दूआ अराम से चलू हूआ हुआ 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 अ हुआ लू गबराने की कोई जरूत नहीं है अब ये ठीक है अपनी सिंदिगी में पहली बार एक अंजान इंसान के लिए मैं परिशान हो रहा था कि अब बात यहां पर कोई होटेल वगरा है जहां पर हम रात गुजार सकें बड़ी महरबानी होगी अब अगर तुम्हें कोई तक्रीफ नहीं हो तो मेरे घर पर रात गुजार सकते हैं लेकिन अब तुम्हें कोई बात हैं ज्यादा सोचो मत चलोगे ना चलो आजाओ मालक्षमी ओ मालक्षमी इन्हें जरा अंदर बिठाओ मैं अभी आता हूँ हाँ एक बात बताओ मेरे पिता जी मुझे यहां पर लेकर आया उसके बाद वो गयाब हो गया और तब से मैं उन्हें ढूंड रहा हूँ तुम्हारी कहानी क्या है पंदरा दिनों के लिए कॉलेज से सस्पेंड कर रही हूँ हूँ थांक यू हॉस्टेल से भी थांक यू वेरि माच इसे प्लीज यहान से जाने के ले कहो अंजीली चलो यहां से क्या हुआ. यह कॉलेज मुझे पस नहीं है. क्यों पसंद नहीं आया DH athletes, Lectures and concepts मुझे कूछ पसंद नहीं है. तू कुछ पसंद नहीं है? बस मैं किसी का गला दबा कर मारना चाहती हूँ. बस यह नहीं कर पारी हूँ. वो अरड़ी गुस्से में है उसे और गुस्सा मत दिला तू करना क्या चाहती है अ फ्लाइ अरी यार कुछ समझ में आ ऐसा बोल ये एजुकेशन, रिस्ट्रिक्शन, टेक्नोलोजी ये सब छोड़ कर बिलकुल अकेली खुश रहना चाहती हूं अब तो मैं बस लाइफ को और नीचर को इंजॉइ करना चाहती हूं रोट ट्रिप रख ले वाइज और जोई करते हुए मस्त घूम रही हूं यह बोर हो गई थी लाइफ से, इस फेस्बुक से, इस वाटसाप से, हिमन लाइफ से और इजनेलिजी दी खत्ब हो गई थी एक काम करते है उसे फॉलो करते है पकड़ आगया तो जा रहा था चुर कहीं का तो ना भाई यह चोड़ो मुझे नहीं इसका क्या चुराय तुमने कैश सब हंड्रेट की है यह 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 बैज्व इनके पास वे प्लेट प्लेट यह रहत जाई तो यह चुन में आने कर अपकह एस अंदेशिए ऐलेगल यह सब्सक्राइब यह आंगोठी भी मेरी है बाई एक थपड़ चीचकी दूंगा चॉरी करता है शर्म नी आतीएक मिनट आपके पा यह चोटी सी अंगोठी छोड़ दीजे ना चोटी चोटी निकल लो हुँँ तेरी दुकान पता है मुझे जा चलता हूं सर चलता हूं दिन रात महनत करके कितनी तकलीफ उठाके दिवार चड़के कुटों से बचके मैंने कितनी महनत से चोड़ी की अपनी जान पे खेला मैं और तुने सब को बटवा दिया मेरे पेट पे लात मारी है तुने कभी सुखी नहीं रहेगा सांड कितरा बड़ा हो गया है महनत करके नहीं केमा सकता क्या चलेगल हर कोई लेक्ष्यर ही देता है ओ हीरो अब वापस क्यों आया ओ सूट बूट और यह ब्रेंडेड टीशेट पहनने से कुछ नहीं होता है पस देखो इसमें पांच रुपए भी नहीं है देखो तुने लीजिए रात में आपने जो साइकल गिर्वी रखी थी आपके रिष्टदार के वज़े से मेरा सोना वापस मिल गया मेरी इज़त बच गई इसलिए आपकी साइकल आपको वापस दे रहा हूं राम राम जिन्दगी भर आपका एहसाम नहीं भोलोगा शुक्रिया कि कोई रिष्टा नहीं था हमारा फिर भी रात का खाना खिलाने के लिए उन्होंने अपनी साइकल गिर्वी रख दी कि आपने सराब छोड़ दिया था ना अरे जाने मन हम तो सराब छोड़ दिये हैं यह हमरा खाती थोड़े ना है तो फिर इकिस के लिए लाए है अरे यह तो हम गोपी के खाती कि अरुक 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 दिखने रहा है अरे अशोग मिया अरे घर में हो कि नहीं भाई आ रहा हो जरा रुको तो और जल्दी बाहराँ भाई क्या मिया खैरियत है ना है तो ठीक हूं तुम कैसे हो अलहम्दुलिल्ला भाई सब उपर वाला के दया है अच्छा अशोग मिया वो गोपी कुछ पैसा मनियांटर किया है क्या उसके जाने के बाद कोई ख़बर नहीं है उसके अरे अब क्या बताए मिया हम अपने अब्बा अब्बाजान उसको बूल सकते हैं लेकिन हम उसको कभी नहीं छोड़ेंगे तो क्या करोगे अगर मिल गया ना तो हम उसका टुकडा टुकडा कर देंगे हमारा जिन्दगी बर्बाद कर दिया अब्बाद को का बोले बताईए दोस्त के नाव के कलंग पैसा लेके भाग्य अगरा करा जाओ करा जाओ करा जाओ करा जाओ कर आए इस तो इस यह तो तुम को अधाया यह है तो तुम भी हो ना मैं बिल्कुल ठीक हूं मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी इसलिए मैं सौरी बोलने के लिए उसाब छोड़ो तुमको देखके कलेजा गंकद हो गया सारा देखो कौन गोपी हमारा भाई देखो कितने सालों के बाद हमारे घर आया है तुम खड़ा-खड़ा का करी हो जाके कुछ मटन-मटन बनाओ जल्दी जाओ ना बाइठो इस मेरे दोस्त है अहाम कलीम पाशा ऐस तुम्हारा तो सब बाले सफेद हो गया तेरी तरह कलर नहीं करता हूं ना चीर्ज यह क्या रहे खूशी में नीटे पी गया है बहुत खूश है ना एक्स्क्यूज मी कलीम पाशा जी का घर यह है क्या यह है अभी वह प्ली स्टेशन गये है अच्छा क्या उनसे मिलने यहां पर कोई गोपी कृष्णा जी नाम के आदमी आये थे वो तो कला कर चले गये आप कॉन दरसल मैं उनका बेटा हूं अब क्या करें तो ठीक है हम चल तुम्हारा नाम क्या है नाम पूछ रहे हो अहां जरा पलट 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 ना ओके जब तक मैं ना बोलू पीछ रहे हूं अहां जब तक मैं ना बोलू अच्छे मत देखना तुम्हारा लग चेक कर रही हूं ठीक है ओए देखो पहच अलग नेक्स टाइम हूं थे गहाइं ना किया है क्या हो ई एक क्या कर रहे थे तुमम्हें क्या कर रहे हूं मनी से की लोकेशनuna इंज्जा रहे हूं और लोक कितने अजीब है तो समझते हैं ऐसे बिवेव कर रहे थी जैसे वो मुझे चांती से उसके साथ पिताय पल मुझे बार-बार याद आ रहे थे और मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा था कि उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया था शर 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 कर दो कर दो कर दो उस रात मेरे साथ पता नहीं क्या हो गया था में रात भार सो ही नहीं पया बस उसका चेहरा ही मेरी आखों के सामने खुमता रहा हुआ है सॉरी पता है मैंने लाइफ में आज तक किसी को भी सॉरी नहीं बोला तुम्हारा जैकपॉट लग गया सुरों दूसरों की फिलिंग्स तुम्हें समझती हो ना अच्छा बापरे फिलिंग्स भी है क्या फिलिंग्स है हां बोलो इतना गुज़ा क्यों कर रहे हो एक खुब सुरत लड़की तुम्हें समझा रही है तो समझना चाहिए ना हलो हलो नो गर्ल फ्रेंड्स है अब भी समझी अचीब दासता है ये कहां शरू कहां खतम ये मन्जिले है कौन इसी लालालालालालाला क्या बात है अभी ता गुसाखत नहीं हुआ अम् साइबर काफे है हाँ एक्सक्यूज में येस कि आई हाव शिस्टम प्लीज पहले वाले में चले जाओ थैंक्यू ये नियूज एप मैं अधिन ये घंडिया है वाली ये जाओ लिए्यू अज़ थाज़ सर्मार्ण शरुब बारे नांज़ कि बस छोटी सी प्रोब्लम है इतना टेंशन लेने की जुरूत नहीं है सही टाइम पर डिसेशन ले लेता तो यह नहीं होता ठीक है पहले पापा को डोंड़ता हूं सारे प्रोब्लम अपने आप ठीक हो जाएंगे कि अब यह कहां चली गई मेरे पास ही तो खड़ी थी कि अबड़ मेरे पास है तो खड़ी कि आप है तो खड़ी छाएंगे कि अबड़ को दो खड़ी पास है एक्स्क्यूज मी बॉस आप कहा तक जा रहें सिर्टी होस्पिटल क्या आप मुझे सिर्टी तक ड्रॉप कर देंगे प्लीज हाँ पहले गाड़ी स्टार्ट करवा दो आजाओ बेट जाओ थैंक्स थैंक्स बॉस और भॉस जुक्षा जुक्स ऱोुझ को ऑड़ रो अब ठीक तो है ना हुआ है डाट इतने इतनी दिनों तक आपने अपनी बीमारी के बारे में क्यों नहीं बता है बता देता तो क्या करता है लेट्स को बैक वह बड़े बड़े डॉक्टर्स है आप फिर से ठीक हो जाएंगे आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे पर मुझे अब यहीं रहना है यहां से मेरी बहुत सारी यादे जुड़ी ही है मैंने जो गलतियां की है उन सब को सुधारना है जिम्यदारियां है समय कम है करना बहुत कुछ है कारते को डाट डाट आज मुझे पहली बार ऐसा लग रहा है कि माम होती तो अच्छा होता है हाव कम आज सद्धनली तुम्हें अपनी मा की यहाद आगी हम क्या बात है कुछ भी तो नहीं सोजाए आपको आराम की जुरत है अच मैं सोजाओं अरे आप सोजाए सोजाए कर तुबह उस लड़की का नाम बता देना मुझे हम लोग हमेशा सपनों की पीछे भागते हैं लेकिन कभी कभी सपने हमारे पीछे आते हैं उस लड़की के बारे में मैं जितना भी बताओ उतना कम है आइ मिस्टाइड विली आइ मिस्टाइड लड़की का नाम नहीं बताया अवे तक तुम ने वो तो अपना नाम बताया भी नहीं चली गई डैड कुछ लोग ऐसे ही होते हैं ये लोग दर्वाजा खोले भीना हमारी जिंदगी में चले आते हैं लेकिन ये लोग चले जाए उससे पहले हमें ये दर्वाजा बंद कर लेना चाहिए नहीं तो ये लोग हमारी आखों से ओजहल होकर यहां हमारे दिल में यहां कांटे की तरह चुकते रहते हमेशा है इसलिए बोल रहा हूं तुमसे लेकर आ उस लड़की को नो रैड इस सिच्वेशन में मैं आपको छ आपको पहचाना नहीं पहले तो कभी नहीं देखा एक्चली मैं ओ मेम साब की शादी के लिए हैं फ्रेंड है उनके जाहिए जाहिए अंदर जाहिए सभी लोग अंदर है शादी कॉम्राइट्स यह बताने के लिए आये हो मैं यहां तुम्हारे लिए आया हूँ इतने दिरों के बाद तुम्हारा नाम और तुम कहां पर रहती हो मुझे कुछ पता नहीं था बहुत मुश्कल से यहां तक पहुचा लेकिन लेट हो गया अभी क्या करना चाहते हो शादी करना चाहता हूं तुमसे इतना इजी नहीं है घर वाले इसके लिए राजी नहीं होंगे तो इसमें क्या है परशे करवादो सबको राजी कर लूगा इस वीग में दीदी की शादी है घर पे लेकि चलती हूँ सबको राजी कर लो फिर देख तो कि यह हमारा व्रिंदावन कैसा है एक्चली युनों सॉर अफ एक्स्ट्रा कुछ मत बोलो बहुत अच्छा है बोलो ठीक है बहुत अच्छा है बेवकूफ कहींगे वह वहां ममी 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 यह लड़का कौन है फोटाग्रफर पर अल्रड़ी किसी को बुला लिया है न नहीं आएगा न क्या अरे हांटी वह आ नहीं पाया है उसने मुझे फोन करके बदाए कि वह नहीं आ पाएगा फिर मैंने सारा काम छोड़के फ्लाइट पर तुम रहोगे कहां मैं तो किसी भी होटल में रूपर पर कहां परिशान मत हो यह ममी एक चादर एक टक्या देंगे बस हो जाएगा पीमिन भी बहुत कम है इसकी कि आये क्या है आये तो इसे कहीं से उठाकर लाई है इसको देखकर लगता नहीं है सच में उठाकर नहीं लाई है इसे अपने साथ लाई है डाड़ी यह टीवी सीरियल का प्यार मुझसे नहीं देखा जाता है मुझसे लड़के को मैंने कहीं देखा है जाने दो है अलो सर नाइस तो मेट यू कार्टिक मेरे डाड़ी मेरे बेस्ट फ्रेंट इसे पाने वाने बिलाओ कर्यों यह शो सर चलो जल्दी चलो मॉसी मॉसी क्या है फोटोग्रफर है फोटोग्रफर अजी सुनिये जल्दी आये आ रहा हूं अब ही नहीं शादी में शादी में मॉसी कार्टिक कार्टिक मॉसी है कमान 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 चलो मुझे भी आपसे मिलने कमान कर रहा है पर घरवालों को पता चलिया तो थोड़ा मुश्किल है पर हम मिल सकते हैं तो मैं बा helmet करती हूं फागल है क्या चोड़ पॅगल बात कर रही है अ हुआ अ ही कालिया नो इटान कून्कि पोन जा और रो राग आँ ध्युर। ऊठिया यissa राग चलो ना डरो मेरे साथ सब कुछ बार में बताती हti हूर चलो अब आँके खोलो mm हाल, हालो है ड़ाद, किसी है मैं बिल्कुल अच्छा हूं तुम्हारी आवाज से लग रहा है तुम भी बहुत अच्छे हो तुम्हें जहां पहुंचना था वहां तो पहुंच गए हो न है डाड एक बात बताओ यह ब्लेस यह लोग इनकी बात है सब कुछ यहां पर कुछ पर नया नहीं लग रहा है I feel like it's so familiar इसे ही तो relationship कहते हैं तु जिस काम से गए हो तुम उसे पूरा करो गए मुझे पता है just one thing Kartik ज्यादा टाइम वेस्ट मत करना मेरे पास ज्यादा टाइम नहीं है ओके all the best take care कि अग्याद करें पर दो जाए जिए आसमान इतना लाल क्यों है लगता है किसी ने खूण से लाल कर दिया और सूरज हमारी तरफ देख रहा है यह लाल और पीले रंग में कितना डिफरेंस है बिल्कुल वैसा जैसे किसी अच्छे और बुरे इंसान में होता है तु जल्दी पैक तैयार कर ठीक है माली क्यों रहे इतना स्ट्रॉंग पैक क्यो बनाया मैंने तो नॉर्मल पैक बनाया माली मुझे बेवकुफ समझ रखा तुने नॉर्मल बनाया स्ट्रॉंग मनाये यहार यह तो गजब दिन बदिन जमान होती जा रही है इससे बात करनी पड़ेगी तुम मुझे जानता नहीं है ठीक है फिर लगे रहे अरे सुनो क्या हुआ गर्मा गर्म काफी मिलेगी तेरी टाइमिंग बहुत गंदी अरे यहां पर सब अपने-अपने काम में लगे वे कर रहे हैं जरा सबको देख तो सब लोग अपनी वाइफाई के साथ सेट हो गए है और हमारे पास एक भी सेट अप नहीं है मुझे फॉरन एक सेल्फी लेकर फेस्बुक पर डालनी है मेरे फैंस बेट कर रहे होंगे जरा पूछ तो वाइफाई है क्या कहीं दिखाई नहीं किरा समझ हो है है हां जरूरत है पूछ पूछा रहे है अीव már डिया बिलकुल बुरी हमत मानना बिटा इप अच्याव पासवर बता नहीं बतांगा उंगा ठीसे पासवर ghosts बोल रहा किना in papa पासवरन मतांस HC मेटा बुरा मत मानना कुछ जरत होगी तो बुलाओंगा अभी तुझा मारने के लिए क्या चुम्मा लेने के लिए चल रहे कनेक्ट करना जी मालिक अजया अजना क्या 처ुख बुले तुछ पस्या फ्र बुलाओंगा मैं लिए ग्योगा नोफ बुलाओंगा जाता हु़ assignवाशने दिचाव सüyorत ane मारुव भी व्योगे वाडcess वक उलता ह्रुई तौप जबुलंगा तौछilim креп tür के लासंप। कि अ अथिन को थेफा बाएगार के उना थिर रख्णा करना थे इसाया है हम डुुक्क ड़र रख्ण भर्टोर कि अव्चा ल मस्ट ने के अझाऽ भाया है अणिए, एंडे, एंडे, क्या वा आरे है ंटी, जाक अगे रहे है क्या क्या गरेने आरे है, आरे है प्टारा। प्ड़ी प्टाराई प्टारी झाल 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 जो पास में खड़ी है कभी उसके बारे में भी सोचो ये खुशियां सब तुम्हारी वज़े से हैं अब चाहे मेरे घरवाले माने या फिर ना माने हमारी शादी जरूर होगी बिल्कुल नहीं मैं तो मना कर ही शादी करोंगा इतनी अच्छी फैमिली है मुझे तो बस इनका दिल जीतना है दिल तोड़ना नहीं है तो पादची हो डाड़ी, मैं सोच रहा था, हमारी ऐसी फैमिली क्यों नहीं है, डाड़ मैंने हर बात अपने बेटे को बता ही, लेकिन आस तक एक बात उसे नहीं बता पाया, नहीं बता पाया, शायद कभी बता भी नहीं पाहूं, मेरी भी एक फैमिली है उस बारे में, जिस फैमिली को मैंने खुद अपने आप से दूर किया, उस फैमिली के बारे में उसे नहीं ब कि उसका फ्यूचर खुशी से गुजरे फिर में आराम से आखें बंद कर सकूंगा कि अधार रुको दो हां तुमारे पिताजी ठीक है ना मेरे पिताजी तुमारे पिताजी उनको मरे वे दस साल हो गया तुमारे पिताजी मर गए अरे रहुत दुफ़ा पागल कहीं का क्या जमान आ गया तसलिए दे रहों तरहा पागलlie. आज कल तुकिसी को मेरा कोई भी आइडिया काम है चल पार दे जल्दी माली, आपको इस्के दिमाज सब्छा सुदुखаш लगता है तुम बहुत बड़े फोटोग्राफर हो एक सेल्फी खीचोगे सेल्फी खीच नहीं आती ली जाती है अच्छा सेल्फी ली जाती है अरे तू कहां जा रही है मुझे बहुत सारा काम है सामने साथो तो काम जल्दी खतम करके आजाना मैं यहीं बिलूगा इसका गु अब तू मुझे बताएगा के लाइन में कैसे लगाना है चाल कहा हो सकती है यहां पर कहा रखी थी यह रखी थी मिली क्या कहा हो सकती है पता नहीं कहा है यह देखने हैं इतने सारे लेटर्स या है यह सब देखने हैं इसमें भाईया कैसे हो आप हाँ भाईया कॉन यह किसके बारे में है इतने सारे लेटर्स हैं पोस्ट भी नहीं किया अड्रेस भी नहीं है काफी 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 हाई, हाई, तुम यहां क्या कर्दों, मैं, मैं फोटो, फोटोने कल रहाद। हाई, बिज्यो, अच्छा अच्छू, कल रात तुम ने यहां किस किया था, और आज यहां पर कोई आसपास है भी नहीं, तो क्या तुम मेरे होटों पर किस कर सकती है। जाओ, अंजू, प्लीस यार, प्लीस जाओ, रात मार मुझे नेंड नहीं आए, अंजु, प्लीस, प्लीस. और ही कोई देख लीगा, यहां सबसक है कोई भी प्लीस, एख क्ष मेर् defin smell, प्लीस एख किस एख किस, ठीक हीजे आओ coffee खिला थाओं हाँ किस कि शैतान कहीं कि जा तुम अंदर जाओ मैंने कहा अंदर जाओ क्या चल रहा है इस घर में यह हां घर में बच्चे हैं बूडे हैं तुझे जरा भी शरम नहीं आती चल क्या रहा है इस घर में बता अंजली तुम अंदर जा मापर यह तो रुक जो जू ज़रा लड़के को रोखना तो अभी रोखती हूं कि असे सुनों तुम्हारी शादी होगी क्या hep आप डालो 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 इसमें कड़ी नहीं सबसी है तो क्या हुआ वही डाल दो लीजी यह ना खाईए अरे सुन इरी शादियों भी खाने वालों को यहीं बुलाना पड़े यहां मुझे खाने को बहुत अच्छी सब्जी मिलेगी देखिये आराम से खाईएगा कहीं गले मे मैं खा रहा था तो इसे अब तुभी ले आजिगा कामर चाहिए गया इसके सर पर डाल दे मुसीवट तल जाएगी अरे पाप्रे कि मम्मी और मौसी ने नानी से बात की है दीदी की शादी होने तक रुके हैं उसके बाद वो लोग पापा से बात करेंगे सच में कि थैंक्स बोलने के लिए आये हो कि ऐसा ही कुछ समझ लीजिए मगर मगर दादी महां कि आप मुझे इतना अच्छा समझती है कि ना मेरी कोई जान पैचान है ना कोई रिष्टा है आपसे फिर भी इतनी इज़त दे रही है मुझे और इस तरह से आप बच्चीस साल तक यूँ ही कि सौरी दादी मा मैंने आपको शायद कुछ ज्याधा ही हर्ट कर दिया होगा हर औरत की जिन्दगी में तीन पुरुशाते हैं बेटा सबसे पहले अपने पिता फिर दूसरे पती और तीसरा कोग से जनम दिया हुआ बेटा मेरे पती परमेश्वर रावची वो हमारे घर के ही नहीं पुरे गाउ के लिभगवान थे शहर की हवा गाउं की तरफ रोख करने लगी थी शहर के वातावरण में रहकर लोग गाउं में भी खेती बाड़ी करने लगे थे लोग इंडुस्ट्रीज के जरीए काव को बर्बाद करना चाहते थे लेकिन मेरी पती ने इस काव को और यहां के संस्क्रिती को बचाने के लिए दिन रात सोचने लगे आप बिल्कुल सही कह रहे हैं हम सब की भलाई के लिए ये काम तो होना ही चाहिए जहां पर हम लोगों को मंदिर की निव रखनी चाहिए वहां पर वो लोग फैक्टरी बनाना चाहते हैं आप ही बतागे क्या उचित है और वैसे भी हमारे गाउं के लोग धेदर अपनी जमीन बेशते जा रहे हैं अब कुछ तो करना पड़ेगा ना देखो अंके बोलो हर इंसान जिंदगी में खोशी चाहता है और चाहता है कि उसके बच्चे हमेशा उसके साथ रहे हैं है कि न बास्ता निकाली और आपके साथ तो आपका बेटा भी है मैं अच्छा रहूं मेरी लोग अच्छे रहे यह सोच अच्छी थी लेकिन वह सूचते थे कि लोग खुश रहे और उनकी खुशी की वज़ा मैं बनूं उनका ऐसा सोचना था इतने अच्छे इंसान की सबसे इतनी दूर आया है वह घर के अंदर भी आएगा क्यूं परिशान हो रही हो देखो कौन बोल रहा है वही दर्वाजे की तरफ देखते रहते हैं वह भी चुपके चुपके कि वह नहीं चाहते थे कि उनका बेटा उनकी जायदात का वारिस बने बल्कि वह चाहते थे कि वह उनके सपनों को पूरा करें लेकिन गामाक्षी जननी जन्म भूमिष्चा स्वर्गादपी गरी असी जिसने बचपन से सिखाया है उस परमेश्वर का बेटा है वो मगर वो अपनी मा जन्म भूमी को छोड़ करके आज जाना चाहता है इतने सालों तक इतना बड़ा बोज आपने खमोशी से कैसे सेहन किया दादिमा ऐसे क्या देख रही है आप अब तक मैं सोचते थी कि मुझे कोई नहीं चाहिए लेकिन आज पता नहीं क्यों मैंने अपने दिल की सारी बाते तुझे बता दिये बेटा क्योंकि आज से आप यह समझ लीजी कि मैं आपका पोता हूं क्योंकि आपका पता हूं क्योंकि इस पावन अब सर पर करते हैं वन दना आपका पता हूं क्योंकि आपका अब पता हूं कर दो आट है किया संवाइब मेंग। आट है किह लुष झाल दोने कर दोी तुष झालों नहीं पिलाएब है हुआ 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 है जल्दी जल्दी मोरत का समय निकला जा रहा है जल्दी करो नहीं तो अपसर नहीं हो गई है तो इसका मतलब चार सूटके सो समान दे के विदा कर दोगे क्या ये तरीका है तुमारा पूछो ना है सही बोल रहा है ऐसे वेज़ते हैं क्या अरे बीस साल से इस घर में पली है और सबने उसे बहुत नाजों से पाला और परमेश्वर जी की नातिन है वो नए घर में जा रहे है तो बच्च क्यार तो टुकर टुकर घूर रहा है तो जाकर अपना काम कर मैं इधर का काम से मालता हूं क्यार प्यार जाए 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 पर गुष क्यों टॉट करने हैं। डाद, डाद, किसी से पहली बार मिलने पर हाल-चाल पूछना चाहिए ना, उन्होंने घर का दरवाजा बंद कर लिया, आप वापस जा रहे हैं, कोई ऐसी मिलता है कि अपने महमानों से, दादी महा सब को राजी करके यहां पर सब को मिलाने के ले लेकर आई थी, फिर वो सब बिना मिले घर के अंदर क्यों चले गए, आखिर बात क्या है डाड, I'm sorry, dear, I'm really sorry, मेरे पाप इस तरह मेरे सामने आएंगे, मैंने नहीं सोचा था, अप ऐसी जिन्दगी जीव, मैं इसी सोच रखता था, हाट कुई ऐसा सोचता है एक समय में, पर मैं अपने सपनों को किसी भी हालत में पूरा करना चाहता था, और इस कोशिश में, इस कोशिश में मैंने अपनी पूरी जिन्दीगी को मिटा ढ़ाला, मेरे पिता जी ने मेरे भविश्य को देख लिया था उन्होंने कहा था कामाक्षी चननी जन्म भूमिष्च स्वर्गादपी गरी असी बच्पन से जिसने सिखाया उस परमेश्वर का बेटा है यह फिर भी यह अपनी मा अपनी मा जन्म भूमी को छोड़ कर जाना चाहता है इ इनके सपनों की बारे में सूच इनके सपनों को साकार करने के लिए यह तरहис against us और इसमें उनका बेटा उनके साथ रहे यह उनका स्वार्थ है इन्हों ने सब सोच लिया और वह बिल्कुल सही है मैं एनके साथ कड़ा रहूंगा इन्होंने एक बाइड मान्दों अगर मैं पूछ बेंगेक तो आखिर क्या कर लेता ठूue वो अपनी जमीन बचाना चाते हैं वो सब ठीक है मार लेकिन मेरे सपनों पर आप सब लोग पानी क्यों फेर रहे हैं तुम्हारे सपनों का मतलब लाखों या करोड़ों सिर्फ सपना दुनिया जो आगे बढ़ रही है उन सब में आगे खड़े रहना मेरा सपना है जो इस दुनिया में इंसान मशीन की तरह आगे बढ़ता जा रहा है और आप मशीन में जंग लगाकर वहीं खड़े हुए हैं ये बात गलत है वहालक्षमी वहालक्षमी तुम्हारे भाईया इस गाउं को छोड़कर पूरी दुनिया को जीतने जा रहे हैं यह महाश है इनको तिलक लगाकर विदा करो इतनी छोटी सी बात को आप पहाड की तरह बड़ा क्यूं बना रहे है पिताजी अरे गाउं की लिए जीना गाउं की लिए जान देना इस जमाने में नहीं होता है I'm sorry I don't think like that I can't help it अगर मा को देखनी की इच्छा होगी तो मैं वक्त निकाल कर यहां पर आ जाओंगा अगर बहनों से बात करने का मन करेगा तो टाइम निकाल कर फोन कर लूँगा मैं और अगर मैं कुछ बन गया तो जो कुछ मुझसे बन पड़ेगा मैं इस गाउं के लिए मदद करूंगा सिंपल को नहीं पड़ेगी यहां पर जा बेटा इंसान अपने लिए जीए तो क्या जीए अपने मात्र भूमी के लिए जीना ही जिन्दगी है केमिकल फैक्ट्री हमारी गुदावरी के पानी को खराब ना करे यह मेरी सोच अपनी संस्कृती को जो हम सालों से चलाते हुए आ रहे हैं वो मिट्टे में ना मिले यही मेरी कल्पना रही है हमेशा से और उसी के लिए मैंने अपना संपून जीवन त्याक कर दिया है एक पढ़ा लिखा लड़का जब हमारी भावनाओं को नहीं समझता हमारे सिद्धांत को नहीं समझता अपनी मात्र भूमी को नहीं समझता तो तकलीफ होती है, तब और होती है जब वो पैसा और भौतिक वाद के तरफ भागना शुरू कर देता है, उसे पढ़ाया लिखाया ताकि वो अपने गाउं, अपने समाज, अपनी मात्र भूमी के काम आ सके, इसलिए नहीं कि वो गाउं छोड़ कर चला जाए, वो सोचता है कि मैं अच्छा रहूं और मैं सोचता हूं कि सभी अच्छे रहे, हमारी पीडियों की सोच में शाहिद यही सबसे बड़ा अंतर है, उससे पूछे बिना ही मैंने गाउंवालों को जबान दे दी, और वो, वो मुझे ही ठुकरा कर चला गया, मेरी जबान ही मेरे लिए चान ह और वही मैं पूरी नहीं कर पा रहा हूं, मैं अपनी सुबान पूरी नहीं कर पा रहा हूं, अपने वादे में पूरे नहीं कर पा रहा हूं, मुझे ये बात हमेशा सालती रहेगी बहुत बड़ी गलती की है आपने डाइड आपने सोचा भी कैसे कि आप अपने अपनों को छोड़ कर खुश रह सकते हैं इस वक्त आपको मुझसे कहीं ज्यादा उन सब की जरूरत है डाइड सिर्फ आपके और उन लोगों के सोचने भर से आपके खुन के रिष्ठे कभी खत नहीं हो सकते चलिए डैड अंदर चलते हैं चलिए क्योंकि अगर यह अभी नहीं वहा तो कभी नहीं नहीं हो पाएगा अंदर चलिए डैड नहीं ने ने मैं आपकी कुछ ने सुनूगा अंतर चलिए चलिए कार्तिक बोलो कुछ बद बुलिए दादी मा आपने जो गलती नहीं कि उसके लिए आपने आपको सजा दे है ठीक है लेकिन मैंने जो गलती नहीं कि उसकी सजा आप मुझे क्यों दे रही है मेरा बेटा मेरा बेटा हमेशा यह का कितने प्यार बिलाती थी आप मुझे और जैसे ही पता चला कि मैं उनका बेटा हूं तो सारे रिष्ट्री खत्म कर दिया न, गुवाजी, आपके भाहिया आपकी जान है, हमेशा ये ही कहने का मन करता था था आप उन्हें हमेशा ये खत लिखा करती थी थी न, कोई खुश्य हो है कोई दुख हो घर की हर एक बात लिखा करती थी आप उसमें एड्रस नहीं मिला तो आपने से पोस्ट नहीं किया है ना अब वही आदमी आपके सामने खड़ा है अब तो आप उससे बात कर सकती है चोटी बुवा अब तो तब भी और आज भी इनकी वही चोटी बहन है जो कहती थी कि मेरा भाई जो कहेगा मैं वही करूँगी कोई सवाल तक नहीं करती थी कि अन्जू कि सिंदगी क्या होती है यह मैंने तुम से मिलने के बाद ही जाना है अगर तुम मुझे नहीं मिलती ना ने में मैं यहां तक पहुची कि नहीं पाता मेरे इतनी बड़ी फैमिली है इस बारे मं मुझे पता ही नहीं चलता इतना सब कुछ सिखा थि तो इन सब को भी सिखाओना कि अपनों को माफ कर देने में है αλλά यह बात नहीं सिखाती है है हाँ मैं मानता हूँ कि यह आपको छोड़कर चले गए थे आपको याद तक नहीं किया और उसके बाद किया आप लोग मिलकर रह रहें तब से मिलकर रहना मतलब एक घर में रहना नहीं होता एक दूसरे के दिल में रहना होता है मेरे डाट की दिल में आप लोग रहते हो ये बात मैं नहीं जानता है और रही बात मेरी मुझे तो आप सब के बारे में पता ही नहीं था ऐसे परवरिश होई है पर अब मैं जानता हूं कि आप सब मेरी फैमिली है और मैं आप सब के साथ में रहना चाहता हूं लेकिन आप लोग मुझे जाने के लिए बोल रहे हैं अकेले जीना बड़ी बात नहीं है मैं हमेशा ऐसे ही जिया हूं और मेरे डैट भी ऐसे ही जीते आ लेकिन अब जब मुझे आप सब के बाहरे में पता है तो मुझे अब थोड़ा दुख हो रहा है लेकिन क्या फर्क पड़ता है क्योंकि हमारे लिए तो हमारे रिष्टों से कहीं जादा हमारी इगो जादा इंपॉर्टेंट है कि अधिगी में गलती करना नहीं बलकि गलती करने वाले को माफ न करना सबसे जाता बड़ी घलती है कि अधि आधि अधि आधि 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 कि आधि आधिए कि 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 आधिए रहावावावावावावावाव इन्हारा बन्हारा आचाने बिद्षेश START कर दो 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 कि अधिया डाट फिर से उस फैमिली के मिंबर बन गए उन्होंने अपना आखरी समय अपने परिवार के साथ बिताया अपना स्टेटिस अपनी दौलत इनसे कहीं बड़ी चीज वो हमें दे कर चले गए और वो है उनकी याद जो हमेशा हमारे साथ रहेगी थैंक यू डाट प्यार से आपका कार्थिक ए अंजली कार्थिक हुआ हुआ हुआ